Hello dear friend, welcome to our YouTube channel W S B C C classes. तो फ्रेंड्स यहाँ पर Bihar LRC का लेटेस्ट अपडेट लेकर के आ गए हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर इंपॉर्टेंट इसके रिगार्डिंग नोटिस देख सकते हैं। और उसके बाद B S S B S S यानी कि बिहार स्पेशल सर्वे में ख़त्म नहीं हो रहे हैं अफसरों की जो है सुस्ती, तो इसके बारे में भी अपडेट है। ऑनलाइन म्यूटेशन को लेकर के सी ओ से मांगा स्पष्टीकरण, इसके बारे में अपडेट। और संविदा कर्मी, जी हाँ फ्रेंड्स, संविदा कर्मी ने सरकार को अंजाम भुगतने को चेताया। ये बहुत बड़ी अपडेट है आज की डेट में, ये इस वीडियो के माध्यम से मैं लेकर के आया हूँ। तो वीडियो को सबसे पहले लाइक कर लीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए। तो चलिए डायरेक्ट हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। तो यहाँ पर देखिए जो है पेपर के माध्यम से आर्टिकल देखने को मिलेगा। भूमि सर्वेक्षण में खत्म नहीं हो रही अफसरों की सुस्ती। सर्वेक्षण वाले जिलों की जो है जारी हुई पर, जो प्रारंभिक रैंकिंग, विभागीय मंत्री का गृह जिला बांका उन्नीसवें नंबर पर यहाँ पर जो है बताया जा रहा है ना। नौ साल की तैयारी के बाद शुरू भूमि सर्वेक्षण में भी अफसरों की सुस्ती खत्म नहीं हो रही है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की टीम सर्वे की तैयारी की जांच के लिए आठ जिलों में जो है गई थी। टीम की राय की अधिसंख्य जिलों की तैयारी जो है आधी अधूरी है। रिपोर्ट के आधार पर विभाग ने कमजोर जिलों को चेतावनी भी दी है, है ना, कमजोर जिलों को चेतावनी भी दी है। राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामनारायण मंडल का गृह जिला बांका इस मोर्चे पर भी पिछड़ गया है। जिलों की रैंकिंग में बांका उन्नीसवें नंबर पर है। भूमि सर्वेक्षण दो चरणों में हो रहा है। पहले चरण बीस जिलों पहले चरण बीस जिले जो है शामिल किए गए हैं, बाकी अठारह जिलों के दूसरे चरण में सर्वेक्षण किया जाएगा। इसके लिए संविदा आधारित नियुक्तियां पूरी हो चुकी हैं। मुख्यालय के आठ सहायक बंदोबस्त पदाधिकारियों की टीम दो बार जिलों में गई, है ना। पता चला कि सर्वेक्षण वाले जिले के कई गांवों में अब तक ग्राम सभा की बैठक नहीं बुलाई गई है। यह प्रारंभिक जो है कार्य है। सर्वे के लिए भेजे गए कर्मियों के लिए शिविरों का निर्माण भी कई जिलों में नहीं किया गया है। कुछ शिविरों में शौचालय और स्नान की जो है बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध नहीं है। हालांकि सहायक बंदोबस्त पदाधिकारियों की टीम के रिपोर्ट के बाद जिलाधिकारियों को व्यवस्था में सुधार के लिए कहा गया है। जिलों में सर्वे टीम के लीडर जिलाधिकारी ही होते हैं। टीम ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि पूर्णिया जिले में सर्वे के लिए तैनात कर्मचारियों को दूसरे काम में लगा दिया गया है। शिवहर, शेखपुरा और जो है सुपौल के कामकाज की जो है तारीफ की गई थी। फिलहाल शुरुआती तैयारी के आधार पर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने जो रैंकिंग की है उसमें बेहतर जिलों की सूची में बेगूसराय अव्वल है। यहाँ पर जो है बेगूसराय सबसे नंबर वन पर है। और यहाँ पर देखिए रैंकिंग के मुताबिक यहाँ पर लिस्ट जो है दिखाया जा रहा है, है ना। ये थे अपडेट सर्वे को लेकर के। और जैसा कि आप लोग को मालूम है कि सर्वे के रिगार्डिंग छोटी छोटी अपडेट होती है या फिर बड़ी से बड़ी अपडेट होती है, मैं आप लोगों तक लेकर के आता हूँ। चलिए नेक्स्ट अपडेट को देख लेते हैं अपने लोग।
तो यहाँ पर देखिए ये अपडेट है, आपातकालीन निविदा आमंत्रण संख्या यहाँ पर जो है zero one slash two thousand twenty है ना। ये नालंदा का अपडेट है। भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय बिहार पटना से प्राप्त निर्देश के आलोक में नालंदा जिला अंतर्गत भू सर्वेक्षण कार्य के सफल एवं सुचारू संचालन आवश्यक उपकरण सामग्री क्रय करने का निर्देश प्राप्त हुआ है। तदनुसार जिले में भू सर्वेक्षण शिविरों में आपूर्ति हेतु उपकरण सामग्री क्रय करने हेतु दर निर्धारित की आवश्यकता। निम्नांकित सामग्रियों के दर निर्धारण के लिए इच्छुक आपूर्तिकर्ता जो है से जो सिलम सिलबंद निविदा प्राप्त करने हेतु तकनीकी एवं विभाग वित्तीय निविदा आमंत्रित की जाती है, जो अलग अलग लिफाफे में होगी। तो यहाँ पर जो सामग्री के बारे में बताया गया है, तो यहाँ से देख सकते हैं, है ना, लकड़ी का टेबल, लकड़ी का कुर्सी, प्लास्टिक कुर्सी, ये सब जो है आवश्यकता अनुसार कितने फीट कितने साइज के होंगे, ये सब जो है के बारे में बताया गया है ना। तकनीकी जो है निविदा की आवश्यक शर्तें जो है, निविदा के साथ आयकर रिटर्न प्रमाण पत्र, जी एस टी निबंधन प्रमाण पत्र, पैन नंबर, बैंक ड्राफ्ट एवं कार्य अनुभव प्रमाण पत्र जो है संलग्न करना अनिवार्य यहाँ पर होगा। वित्तीय निविदा से जो है सीलबंद लिफाफे के सभी प्रकार की सामग्री का दर सभी कर सहित स्पष्ट करना आवश्यक होगा। अब निविदा की शर्तें वगैरह भी यहाँ पर दी गई है, इसे देख लीजिएगा। इसे मैं अपने जो है ग्रुप पर डाल दूंगा, B T S C P R D L R C के ग्रुप पर, तो आप लोग वहां पर जाकर के इसे इजीली देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट को देख लेते हैं अपने लोग। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ऑनलाइन म्यूटेशन के लेकर के अपडेट है। दाखिल खारिज निपटाने में फेल, तीन सी ओ से मांगा स्पष्टीकरण। इसके रिगार्डिंग भी मैंने अपडेट दिया था। हर गुरुवार को अंचल में फिर से आयोजित होगा कैंप। यहाँ पर बताया जा रहा है पुनपुन व मनेर सी ओ का वेतन रो, जो है रुका, तो इस बार रहा सबसे अच्छा प्रदर्शन। तो यहाँ पर देख सकते हैं जिले में दाखिल खारिज मामले के निपटाने निपटारे में न्यूनतम प्रदर्शन करने वाले घोसवरी, बेलछी एवं अथम गोला के अंचलाधिकारी से जिलाधिकारी कुमार रवि ने स्पष्टीकरण मांगा है। इसके साथ ही जल्द से जल्द तमाम लंबित मामलों का निपटारा करने का निर्देश दिया है। घोसवरी अंचल में बाईस, बेलछी अंचल में अट्ठाईस और अथमगोला अंचल में मात्र उनतीस दाखिल खारिज मामलों का निपटारा किया गया है, है ना, निपटारा किया गया। जबकि पुनपुन मनेर के अंचलाधिकारी की चार अगस्त को हुई समीक्षा बैठक में वेतन बंद किए जाने के बाद इस बार अच्छा प्रदर्शन हुआ है। सबसे अधिक मामलों का निपटारा पुनपुन व मनेर अंचल में किया गया है। पुनपुन के जिलाधिकारी अंचलाधिकारी द्वारा चौदह सौ सात, मनेर के अंचलाधिकारी द्वारा तेरह सौ चौवन मामलों का निपटारा जो है किया गया है। इसके साथ ही संपत चक सी ओ द्वारा तेरह सौ पंद्रह, फुलवारी शरीफ सी ओ द्वारा तेरह सौ तेरह, दानापुर सी ओ द्वारा ग्यारह सौ सैंतालीस दाखिल खारिज के मामले का निपटारा कर अच्छा प्रदर्शन किया गया है। शनिवार को डी एम कुमार रवि ने जिले के ऑनलाइन दाखिल खारिज से संबंधित मामलों के निपटारा को लेकर समीक्षा बैठक की। यहाँ पर देख सकते हैं, है ना, दो लाख चौदह हजार आठ सौ चौवन मामलों का किया गया निपटारा, है ना। देख सकते हैं पटना जिले के विभिन्न अंचलों में दाखिल खारिज के कुल दो लाख उनतालीस हजार जो है नौ सौ अंठावन मामले प्राप्त हुए हैं, जिसमें से दो लाख चौदह हजार आठ सौ चौवन का निपटारा कर दिया गया। हालांकि पैंतीस सौ पैंतीस हजार एक सौ चार मामले अभी भी लंबित है। अंचल कार्यालय नौबतपुर, दानापुर व मसौढ़ी में सर्वाधिक उन्नीस फीसदी से भी अधिक मामले लंबित हैं, जबकि अंचल कार्यालय फुलवारी शरीफ व बख्तियारपुर में सबसे कम दस फीसदी मामले लंबित है। खास बात यह है कि चार सितंबर से अभी तक जिले में बारह हजार सात सौ तीस दाखिल खारिज के मामलों का निपटारा कर दिया गया है। भूमि से जुड़े परिमार्जन के जो है तिरासी सौ इकतीस मामलों का जो है किया गया निपटारा। पटना जिले में भूमि भूमि से जुड़े परिमार्जन के जो है बाईस हजार सात आवेदन प्राप्त हुए हैं, जिसमें तिरासी सौ इकतीस आवेदनों का निपटारा किया गया। अभी भी तेरह हजार छह सौ छिहत्तर आवेदन आवेदन अभी भी लंबित है। धनरुआ जो है पटना सदर वो दानापुर अंचल में सर्वाधिक अस्सी परसेंट से भी अधिक परिमार्जन संबंधित मामले लंबित है और बख्तियारपुर वो विक्रम में सबसे कम जो है दस फीसदी लंबित है मामले। यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि हर गुरुवार को पटना जिले के तमाम अंचलों में फिर से कैंप का आयोजन किया जाएगा। इस कैंप में ऑनलाइन दाखिल खारिज के साथ ही भूमि के अन्य मामलों का निपटारा किया जाएगा। बैठक में जिलाधिकारी ने कैंप का आयोजन करने का, का जो है निर्देश सभी अंचलाधिकारियों को दिया। कोरोना संक्रमण के कारण फिलहाल कैंप आयोजित करने की व्यवस्था स्थगित कर दी गई थी। इसके साथ ही सभी भूमि सुधार उप समाहर्ता को अपने क्षेत्राधीन अंचलों के कार्यों की सतत समीक्षा कर प्रभावी प्रगति लाने का जो है निर्देश भी दिया है। यहाँ से एक अपडेट अब हम लोग देख लेते हैं संविदा कर्मी के बारे में जो मैंने बताया था, है ना, उसके बारे में अपडेट देख लेते हैं। देखिए एक छोटा सा आर्टिकल जारी हुआ था, बट ये काफी दमदार आर्टिकल है। संविदा कर्मियों ने सरकार को अंजाम भुगतने को चिताया, है ना। यहाँ पर देख सकते हैं अतिथि शिक्षक, चाहे वो लैब टेक्नीशियन हो या फिर जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर हो, के संघ के संविदा कर्मियों ने शनिवार को एकजुट होकर सचिवालय परिसर के समीप प्रदर्शन किया। वक्ताओं ने आचार संहिता के पूर्व सेवा शर्त नियमावली गठन और सेवा नियमित करने का निर्णय नहीं लेने पर बदा बदाखिलाफी का बदला जो है यहाँ पर इसको लेकर के जो है लेने की चेतावनी दी है। डाटा एंट्री ऑपरेटर संघ के प्रदेश अध्यक्ष अशोक यादव, महासचिव अनिल सिंह, शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष नरेंद्र कुमार तथा लैब टेक्नीशियन के जो है प्रदेश अध्यक्ष सुरजीत ने कहा सरकार बनाने की जिम्मेदारी हमारे पास है। तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी चेतावनी जो है संविदा कर्मियों के द्वारा दिया गया है। ये थे अपडेट कुछ एक आपको जो है आज के डेट में देखने को मिला। और इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए आपको एक काम कर लेना है, चैनल पर चले जाना है। चैनल पर जाने के बाद चैनल के रेड कलर के बटन को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना है, ताकि जैसे ही मैं ऑनलाइन आऊँ, मेरा मतलब जैसे ही कोई नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। बात करें लेटेस्ट अपडेट की, तो उससे पहले मैं आप लोग को बता दूं ये जो चैनल का आइकन दिख रहा है इस पर आपको टैप कर देना है।
क्लिक करने के बाद आपको अबाउट वाले सेक्शन में आ जाना है और यहाँ से W S B C C classes job alert twenty four into seven को ज्वाइन कर लेना है। B T S C P R D L R C के कैंडिडेट होंगे तो आपके लिए ग्रुप बना दिया हूँ मैं, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ से वीडियोस देख सकते हैं लेटेस्ट, है ना। लेटेस्ट अपडेट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर बिहार की न्यू वैकेंसी देखने को मिलेगा, है ना। कंबाइंड अपडेट यहाँ पर देखने को मिलेगा। यूपी की जो है बिग अपकमिंग वैकेंसी को लेकर के मैंने अपडेट दिए हैं, तो आप इसे देख सकते हैं। और मैट्रिक पास के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ गया प्रोत्साहन राशि को लेकर के, इसे जरूर देख लीजिएगा। पुलिस की रिक्रूटमेंट को लेकर के अपडेट है, वन टू फाइव टीचर नियोजन से रिलेटेड अपडेट है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye, take care and bye bye, stay home stay safe.